हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Suresh Kumar Sharma और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। अगर आपका भी भारतीय स्टेट बैंक यानी कि SBI में खाता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को बिल्कुल भी इग्नोर मत करिए, नहीं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि 1 जनवरी 2020 के बाद से भारतीय स्टेट बैंक ने कई सारे बदलाव किए हैं। ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बदलाव के बारे में आपको इस वीडियो के अंदर बदना, बताने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं कि SBI ने कौन से चेंजेस किए हैं और आपको किन किन चीज़ों का इन चेंजेस चेंजेस के चलते ध्यान रखना चाहिए ताकि आपको किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं SBI के चेंजेस के बारे में। तो सबसे पहले तो आपको बता दें कि 1 जनवरी 2020 से SBI ने अपने पुराने जो ATM और डेबिट कार्ड थे उनको उनका इस्तेमाल करने पर पाबंदी लगा दी है। यानी कि अब अगर आप, आपके पास कोई भी पुराना ATM या डेबिट कार्ड है SBI का, भारतीय स्टेट बैंक का, तो उससे आप ट्रांजैक्शन करने के लिए जाते हैं तो अब आप ट्रांजैक्शन उससे नहीं कर पाएंगे, आप उससे पैसा नहीं निकाल पाएंगे। तो अब अगर आपको SBI का ATM या डेबिट कार्ड इस्तेमाल करना है, उससे आपको ट्रांजैक्शन करना है, तो 1 जनवरी 2020 के बाद आपको बता दें कि भारतीय स्टेट बैंक ने अपने कस्टमर्स को मैग्नेटिक स्ट्राइप डेबिट कार्ड की जगह ईएमबी चिप और पिन बेस्ड कार्ड लेना अनिवार्य कर दिया है। आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि इसके लिए कोई भी बैंक आपसे किसी भी तरीके का चार्ज नहीं लेगा, तो आप जाकर अपना कार्ड चेंज करा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं दूसरे चेंजेस के बारे में जो कि भारतीय स्टेट बैंक ने किया है, इससे आपको फ़ायदा हो सकता है। तो आपको बता दें कि अगर आप होम लोन SBI से होम लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो होम लोन अब SBI ने 2020 से में यानी कि 1 जनवरी 2020 से सस्ता कर दिया है। SBI ने ईबीआर यानी कि एक्सटर्नल बेंचमार्क बेस्ट रेट में 25 बेसिस पॉइंट यानी कि 25% की कटौती की सुविधा की है। तो अब आपके लिए ये फ़ायदे की बात है, क्योंकि इसके अंदर आपको बता दें कि 2020 यानी कि जनवरी से नई जो दरें हैं वो 8.5% से घटाकर 7.80 फीसदी कर दी गई है। तो अगर आप होम लोन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो अब आप होम लोन लेने जाते हैं तो आपको जो पहले 8.5% देना पड़ता था अब आपको 7.80% देना पड़ेगा। तो यानी कि आपका होम लोन अब SBI ने सस्ता कर दिया है। आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि इस कटौती का फ़ायदा मौजूदा होम लोन कस्टमर्स के साथ एमएसएमई सेक्टर के उन कर्जदारों को भी मिलेगा जिन्होंने ईबीआर लिंक्ड लोन लिया हुआ है। SBI के मुताबिक अब होम लोन लेने वाले जो नए कस्टमर्स हैं उनको पहले की आठ दशमलव फिफ्टीन फीसदी जो परसेंट ब्याज था उसकी दर की तुलना में अब सेवन पॉइंट नाइन्टी परसेंट पर ब्याज मिल जाएगा।
भारतीय स्टेट बैंक में जो चेंज हुआ है वो हुआ है ATM से दस हज़ार रुपये निकालने पर। आपको बता दें कि अब अगर आप 1 जनवरी 2020 के बाद किसी भी दिन रात को 8 बजे से लेकर सुबह 8 बजे के दौरान ATM मशीन से पैसे निकालने के लिए जाते हैं तो दस हज़ार रुपये से ज़्यादा पैसे निकालने पर, अगर आप दस हज़ार से ज़्यादा पैसे निकालने के लिए जाते हैं ATM मशीन से रात को 8 बजे से सुबह 8 बजे के बीच में, तो आपको अपने साथ अपना रजिस्टर्ड मोबाइल सिम जो है, मोबाइल नंबर जिस मोबाइल में है वो सिम आपको लेकर जाना होगा। क्योंकि अब अगर आप दस हज़ार रुपये का ट्रांजैक्शन करते हैं रात को 8 बजे से लेकर सुबह 8 बजे तक के बीच में, तब आपको ट्रांजैक्शन करने के दौरान आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जब तक आप उस ओटीपी को उसमें नहीं डाल देंगे तब तक आप वो ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। तो आपको बता दें कि ये प्रक्रिया किसी और बैंक के ATM मशीन पर काम नहीं करेगी, क्योंकि फ़िलहाल इसे नेशनल फाइनेंशियल स्विच यानी कि एनएफएस में इसे तैयार नहीं किया गया है। तो 1 जनवरी 2020 से ये बड़े बदलाव हुए हैं। तो I hope friend ये जानकारी आपके लिए जरूर हेल्प जरूर हेल्पफुल रही होगी। यदि ये जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर जरूर शेयर करिए। और banking से रिलेटेड और ज़्यादा बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए आप हमारी बैंक ट्यूटोरियल वाली प्लेलिस्ट भी जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब किया हुआ था तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।